कॉन्जेनिटल प्रॉब्लम का कॉज केवल ये हो सकता है कि वो मदर की हैबिट ड्रिंकिंग की थी या स्मोकिंग की थी, या ये भी हो सकता है कि जेनेटिक भी हो सकता है, जैसे मदर के पेरेंट्स का कोई प्रॉब्लम हो या फादर के पेरेंट्स में कोई इस तरह का प्रॉब्लम हो। जैसे मान लीजिए कि फादर को हार्ट का प्रॉब्लम हो या फादर जो बच्चा है उसके ग्रैंडफादर को हार्ट का प्रॉब्लम हो, तो क्या ऐसे बच्चे में जो बच्चा जन्म लेगा उसमें क्या इस तरह की दिक्कतें हो सकती हैं? क्या क्या ये जेनेटिकली पास ऑन होता है क्या?
देखिए, ऐसा है, इसके ऊपर काफ़ी रिसर्च हो चुका है। अगर मदर को या फादर को खुद को कंजेनिटल हार्ट डिफेक्ट थे तो उनके बच्चे में ये इंसिडेंस होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं कंपेयर टू नॉर्मल पॉपुलेशन, जो मैंने eight to ten per thousand live birth बताया। अगर पहले बच्चे को कंजेनिटल हार्ट डिफेक्ट था तो नेक्स्ट बेबी में कंजेनिटल हार्ट डिफेक्ट के चांसेस और बढ़ जाते हैं। बाकी जो जेनेटिक की काफ़ी एविडेंस ये है कि जैसे डाउन सिंड्रोम है, बहुत ही कॉमन मंगोलिज्म जिसे कहा जाता है, उसके 40% बच्चों को जिनको डाउन सिंड्रोम है, 40% को हार्ट डिफेक्ट होता है। तो कहीं ना कहीं ये जेनेटिक डिफेक्ट्स, क्योंकि जो हार्ट की डेवलपमेंट हम पढ़ते हैं इट इज़ वेरी कॉम्प्लेक्स कि एक सेल से एक पूरा हार्ट के चार चैम्बर्स बनना, उसके अंदर चार वाल्व्स बनना और सारी आर्टरीज़ के कनेक्शन होना। तो किसी भी फेज़ पे अगर कोई डेवलपमेंट में कोई रुकावट आई है तो कई बार ट्रांसपोजिशन ऑफ एओर्टा हो जाता है कि जो नसें हैं वो सही जगह पे पहुंच ही नहीं पाई। कई बार छेद होते हैं, कई बार हार्ट का एक हिस्सा डेवलप ही नहीं होता। एक्चुअली जो कॉमन लोग समझते हैं कि कंजेनिटल हार्ट डिफेक्ट का मतलब हार्ट में होल, ऐसा नहीं है। There are different hundred different type of congenital heart defects, जिसमें different combination, different severity, different timing of treatment, different outcomes. तो एक बहुत कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट है। It is not as simple कि एक सुराख है उसको बंद करना है, it is not as simple. इसीलिए ये एक अलग स्पेशलाइज्ड ब्रांच बन गई है।
ये स्पेशलाइज्ड ब्रांच है और निश्चित तौर पर आपने इसकी ट्रेनिंग बॉस्टन में भी ली है, आप यूके में भी रहे हैं, अमेरिका में भी रहे हैं और आपने, आपको बहुत ज़्यादा स्पेशलाइजेशन है अगर मैं कहूँ तो। पर बड़ा सवाल ये उठता है कि आपने बताया कि बच्चे का नॉर्मल ग्रोथ हो रहा होता है क्योंकि बच्चा को जो न्यूट्रिशन चाहिए उसको मदर से मिल रहा होता है और कई बार हमें पता नहीं चलता कि बच्चे को कोई दिक्कत पेट में है, लेकिन जब वो पेट से बाहर निकलता है, जब बच्चा जन्म लेता है, तो उसके बाद उनमें क्या-क्या सिम्टम्स ऐसी होती हैं जिनसे हम पहचान पाएं कि इस बच्चे को हार्ट का प्रॉब्लम हो सकता है, इस तरह की समस्याएं हो सकती है और उसको क्योर करना कहाँ तक संभव है, उसका इलाज करना कहाँ तक संभव है?
यूजुअली जब बच्चा डिलीवर होता है तो जो कॉमनेस्ट रीज़न है जिसके कारण पेशेंट्स हमारे पास रेफ़र होते हैं कि अगर जो नियोनेटोलॉजिस्ट, जो नए न्यू बॉर्न बेबी को देखते हैं, अगर वो कई बार मरमर बच्चा ठीक ठाक है बट वो हार्ट साउंड थोड़ा एबनॉर्मल है। फिर क्या है, हर बच्चे में अब ये रूल बन गया है कि उसके चारों हाथ और दोनों हाथ और दोनों पाँव के ऑक्सीजन लेवल्स चेक करे जाएं। एक screening test, new born screening test कहा जाता है, जिससे कि अगर ऑक्सीजन लेवल नॉर्मल से कम है, नॉर्मली हमारा ऑक्सीजन लेवल 95 टू 99% होता है, तो अगर सैचुरेशन इससे कम है तो हमारे को फर्दर इवेलुएट करना चाहिए। ये वो बच्चे हैं जिनमें सिम्टम्स नहीं है बट हमने कुछ कोशिश करी उनको जानने की कि इनको प्रॉब्लम तो नहीं है। इसके अलावा जिन पेशेंट्स में प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा होती है उनमें बच्चों में नीलापन हो जाता है, उन वो ऑक्सीजन लेवल अपना मेंटेन नहीं कर पाते, कोलैप्स कर जाते हैं बर्थ के बाद। या कुछ बच्चों में क्या होता है कि वो सांस तेज़ी से चलता है, उनको हार्ट फेलियर के सिम्टम्स आते हैं, बच्चा वेंटिलेटर डिपेंडेंट हो जाता है, वेंटिलेटर से निकल नहीं पाता। जब वेंटिलेटर से नहीं निकल पाता तो फिर और कारण देखने के लिए हार्ट का भी कारण इवेलुएट किया जाता है। तो जब हम इको करते हैं तो हमें पता लगता है कि ये तो हार्ट की वजह से ही ये बच्चा वेंटिलेटर डिपेंडेंट था। क्योंकि जब छोटा बच्चा होता है, प्री मेच्योर बच्चा हो खासकर, तो ये सोचा जाता है मे बी इसके लंग्स डेवलप नहीं हुए, उसके कारण प्रॉब्लम हो रही है, या हो सकता है कि हार्ट डिफेक्ट हो या कोई और कारण। तो जब वो रूल आउट हो जाते हैं कि भाई ये बाकी कारणों में फिट नहीं हो रहा, तो फिर हमारे को इको, आजकल तो बड़े अस्पतालों में इको बड़ा इजीली अवेलेबल है, तो बहुत जल्दी डायग्नोसिस हो जाता है। इसलिए जैसे आपने पहले कहा था कि ये बहुत कॉमन हो गई है डिजीज़, ऐसा नहीं है कि ये कॉमन हो गई है, इंसिडेंस हमेशा से ही सेम था। अब हमारे पास सुविधाएं हैं कि हम इनको जल्दी पकड़ लेते हैं, काउंसलिंग हो जाती है और आगे इसका इलाज भी पिछले 30-40 साल में काफ़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं। क्योंकि हमने तो खुद इसको डेवलपमेंट्स को होते हुए देखा है, जहाँ एक समय था कि बच्चे के वेट का एक क्राइटेरिया होता था कि बच्चे का वेट कम से कम 8 किलो हो तभी हम सर्जरी का अच्छा आउटकम दे सकते हैं। अब तो हम new born babies day one पे भी ऑपरेट करते हैं, we don't look at the weight, although risk is little higher than कि जो बच्चा ठीक वेट का है, बट अगर हमें लगता है कि प्रॉब्लम इतनी बड़ी है कि बच्चा उस वेट को अचीव ही नहीं कर पाएगा, तो we go ahead and do the surgeries for this children.
नहीं, मेरा कॉमन कहने का मतलब ये था कि अक्सर हम सुनते हैं कि बच्चा पैदा हुआ उसके हार्ट में सुराख था, होल था। अक्सर हम सुनते हैं कि बच्चा पैदा हुआ वो सांस नहीं ले पा रहा था। हम सुनते हैं बच्चा पैदा हुआ पर पैदा होते ही वो रोया नहीं। ये तमाम तरह की बातें हम सुनते हैं और उसके बाद नॉर्मल बोलचाल में ये कहा जाता है कि ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि उसका प्रॉपर हार्ट डेवलप नहीं कर पाया या हार्ट में होल था, तमाम तरह की समस्याएं थी। फिर पेरेंट्स ये कहते हैं कि हम रेगुलर डॉक्टर के पास चेकअप करने के लिए गए, हम गायनोकोलॉजिस्ट के पास गए, हम पीडियाट्रिशियन के पास भी जाते रहे, जो भी बच्चों को ट्रीट करने वाले या प्रेग्नेंट वुमेन को ट्रीट करने वाले डॉक्टर्स होते हैं, स्पेशलाइज्ड डॉक्टर्स, उनके पास हम जाते रहे, लेकिन फिर भी ये समस्या क्यों आया, ये समझ से परे, क्योंकि हर महीने इलाज होता है, अल्ट्रासाउंड होता है, हर तरह की सुविधा है आज के टाइम में, फिर भी इस तरह की दिक्कतें क्यों आती हैं, ये पेरेंट्स कहते हैं ये हमारे समझ में बात आई नहीं। तो मैं ये सवाल आपसे इसलिए करना चाहता हूं कि जो लोग कंसीव करते हैं, जो माताएं कंसीव करती हैं, क्या उस समय में उनको कौन-कौन सी दवाइयों से दूर रहना चाहिए, किन-किन चीजों से दूर रहना चाहिए? एक तो आपने बहुत साफ बता दिया कि अगर जेनेटिकली प्रॉब्लम है तो उसके चांसेस बहुत ज्यादा है, तो उसके चांसेस बहुत ज्यादा है तो ठीक है, वो तो जीन्स में ही आ गया है तो वो प्रॉब्लम है। लेकिन ऐसे पेरेंट्स भी जब खासतौर पे माताएं कंसीव करती हैं तो उनको क्या प्रिकॉशन लेना चाहिए जिससे इस तरह की समस्या रीअकर ना हो, उनके बच्चों में नहीं?
जो मेन प्रिकॉशन है, एक तो अच्छा लाइफस्टाइल, दूसरी बात यह है कि जो फर्स्ट ट्वेल्व वीक्स होते हैं उसमें जब बेबी और मदर का जो कम्युनिकेशन होता है थ्रू द प्लेजेंटा, उसकी वॉल अच्छे से डेवलप नहीं होती, तो जो भी मदर दवाइयाँ खा रही हैं वो इजीली बच्चे को ट्रांसफ़र हो जाती हैं। तो वो वाला एक first trimester is a very critical period जहाँ पर कि कोई भी मेडिकेशन है वो डॉक्टर अपने गायनेकोलॉजिस्ट से पूछे बिना ना ली जाए, क्योंकि उस समय पे आप समझ रहे हैं कि जो बच्चे और माँ का कम्युनिकेशन है उसमें जो प्लेजेंटल बैरियर है उसकी वॉल बहुत थिन होती है, वो डेवलप नहीं होती, तो जो ड्रग्स मदर ने लिए वो इजीली ट्रांसफ़र हो जाते हैं। जैसे कि जो अल्कोहलिज्म है उसके अंदर अल्कोहल भी ट्रांसफ़र हो जाता है बच्चे को, स्मोकिंग के कारण निकोटिन लेवल्स बच्चे के बढ़ जाते हैं। उसी तरह से अगर मदर को एपिलेप्सी की शिकायत है तो एंटी एपिलेप्टिक दवाइयाँ वो खा रही हैं तो वो भी ट्रांसफ़र हो जाएंगी। जैसे स्टेरॉइड्स हैं तो कुछ कॉमन मेडिसिन हैं, जैसे कि कुछ बच्चे फोकोमीलिया काफ़ी कॉमन था, जो पहले बच्चे होते थे जिनका हाथ और पाँव ही नहीं थे, तो देखा गया कि ये तो एक दवाई के कारण होता है, तो उसको फिर आगे रोका गया। तो इसी तरह से अब तो काफ़ी हमारे पास रिसर्च हो चुकी है कि कौन-कौन सी मेडिसिन्स हमें अवॉइड करनी है या नहीं लेनी या अंडर सुपरविजन लेनी है।